Empathize का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Empathize का मतलब होता है सहानुभूति, और सहानुभूति का मतलब होता है कि जब आप किसी दूसरे के दुख में उसका साथ देते हैं या उसके साथ होते हैं या उसकी भावनाओं को समझ पाते हैं तो उसको एक सहानुभूति कहा जाता है। यानी कि मान लीजिए आपका कोई मित्र है, वो दुख में है, उसको कोई परेशानी है, तो जब आप उसकी परेशानी को समझ सकते हैं और उसकी परेशानी को फील कर सकते हैं तो उसे सहानुभूति कहा जाता है। सह अनुभूति यानी कि साथ में ही वैसा ही फील करना, वैसा ही अनुभव करना या वैसी ही अनुभूति होना। तो जैसे कि अगर आप ये कहें कि उसने अपने मित्र के प्रति सहानुभूति व्यक्त की जो कठिन समय से गुजर रहा था, तो आप कह सकते हैं she empathized with her friend who was going through a tough time. या अगर आप ये कहना चाहें कि एक चिकित्सक के रूप में उन्होंने अपने ग्राहकों के साथ गहराई से सहानुभूति रखना सीखा, तो आप कह सकते हैं as a therapist he learned to empathize deeply with his clients.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।